Guys, graphic designing एक ऐसी फील्ड है जिसमें आपको हमेशा नए जो भी अपडेट्स आते हैं, जो भी नए trends आते हैं, उनका पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही trends के बारे में बताऊंगा। अगर आप इन trends को ध्यान में रखते हुए अपना कोई भी design बनाते हैं तो जो आपका design है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा फ्रेश लगेगा, एक नया लुक एंड फील देगा। ठीक है, अब मैं जो आपको design के trends बताऊंगा, ये आपको क्या करना है कि अगर आप किसी क्लाइंट के लिए काम करते हैं तो डायरेक्टली पूरा ट्रेंड उसके design पे ना फॉलो कर दें, क्योंकि क्लाइंट्स को ये चीज़ को गेट करने में, इस चीज़ को ऑब्जर्व करने में काफ़ी टाइम लगेगा। तो अगर आप उसके लिए कोई design बनाते हैं तो उससे रिलेटेड, इस नए ट्रेंड से रिलेटेड भी उस design को कन्वर्ट करके आप उसे दिखा सकते हैं कि ये आजकल नया ट्रेंड चल रहा है, हम अगर इसके अकॉर्डिंग जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा रीच आ सकती है। तो चार मैं आपको ऐसे ट्रेंड बताऊंगा जो कि मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा चल रहे हैं और इनका आपको पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस वीडियो को आप स्टार्ट टू एंड देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो गाइज, जो पहला ट्रेंड है जो कि मुझे लग रहा है कि जो सबसे ज़्यादा चलेगा, और ये जो ट्रेंड के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, ये ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा पुराना है। पहले पुराने ज़माने में हम लोग इसको यूज़ करते थे, लेकिन अब ये ट्रेंड जो है वो graphic designing में आ चुका है, जिसका नाम है स्क्रैप बुकिंग। स्क्रैप बुकिंग का क्या मतलब होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि हम अपने चाइल्डहुड में या फिर अभी भी कुछ बच्चे क्या करते हैं, जब स्कूल की प्रोजेक्ट फाइल बनती है तो उस प्रोजेक्ट फाइल में चीज़ों को कट कर कर के लगाते हैं। अगर आपको किसी का एक दिखाना है, न्यूज़ मैगजीन बना करके दिखानी है, तो उसमें क्या होगा कि मॉडल की फ़ोटो आपने कट करी है, मॉडल की फ़ोटो कट करने के बाद में कहीं पे कंटेंट कट करा है, कुछ और सिटी का इमेज कट कर दिया और उसको जोड़ करके हम लोग एक design बनाते हैं। तो इस चीज़ को बोलते हैं हम लोग स्क्रैप बुकिंग। ये काफ़ी पुराना मेथड है जिसका हम लोग डिज़ाइनिंग में यूज़ करते थे, एक मैनुअल हम लोग design बनाते थे, लेकिन अब ये ट्रेंड graphic designing में भी आ चुका है। तो graphic designing में अगर मैं आपको दिखाऊं तो स्क्रैप बुकिंग कुछ इस तरीके से यूज़ होता है। ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग स्क्रैप बुकिंग ट्रेंड। तो इसमें क्या होता है कि आप देखेंगे कि यहाँ पे जो टेक्स्ट हैं वो भी इस तरीके से लिखे गए हैं जैसे कि हमने कट करके रखा है, या फिर यहाँ पे कोई भी जो भी मॉडल हम लोग यूज़ कर रहे हैं तो उसको कुछ ऐसे रफ कट करना है और रफ कट करने के बाद ही हम लोग इसको यूज़ करेंगे। इस ट्रेंड में आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जब भी, भी आप कोई भी बैकग्राउंड लेंगे तो वो जो आपका बैकग्राउंड है वो एकदम प्लेन नहीं होना चाहिए। उस प्लेन बैकग्राउंड पे ये चीज़ अच्छी नहीं लगती, क्योंकि अगर मैं आपको रियल लाइफ एग्जांपल भी बताऊं तो जब भी, भी हम किसी पेपर को कट करके दूसरे ही पेपर पे चिपकाते हैं तो पेपर वाला फील, पेपर वाला टेक्सचर आना चाहिए। तो इन design में भी आप देखेंगे जैसे कि यह है, इसमें पीछे पेपर वाला टेक्सचर है, यहाँ पे ग्रेन्स वाला टेक्सचर है, यहाँ पे भी आप देखेंगे तो यहाँ पे एक पेपर वाला ये टेक्सचर आपको फील हो रहा है। तो इस तरीके से गाइज हम लोग स्क्रैप बुकिंग का अपने design में यूज़ कर सकते हैं। और एक चीज़ और कि आपको ये जो मैं चार ट्रेंड बता रहा हूँ, आपको जिस भी ट्रेंड के ऊपर वीडियो चाहिए कि मैं उस ट्रेंड को फॉलो करते हुए एक design बना करके दिखाऊँ, आपको एक लाइव design बना करके दिखाऊं, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। जिसके भी कमेंट ज़्यादा होंगे, मतलब जिस ट्रेंड पे भी कमेंट ज़्यादा होंगे कि हमारे को इस ट्रेंड को फॉलो करते हुए एक design चाहिए, तो मैं जो नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा उसी ट्रेंड को ध्यान में रखते हुए एक आपको design बनाना सिखाऊंगा कि हम लोग कैसे trends को फॉलो करते हुए design बनाते हैं। तो जो मेरा पहला ट्रेंड था वो है स्क्रैप बुकिंग, और स्क्रैप बुकिंग में हम लोग ऐसे कुछ कट कर करके रखते हैं, ठीक है। कहीं पे अगर आपने कुछ लिखना भी है तो इस तरीके से जैसे कि कट करके लगा दिया, या फिर यहाँ पे जैसे नाम है तो कुछ इस तरीके से कट करके लगा दिया। अब जो गाइस सेकंड ट्रेंड जो मुझे लगता है काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है आजकल, और वो पैकेजिंग में भी बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में पोस्टर में भी बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, वो है बोटेनिका, ठीक है। बोटेनिका क्या किसे बोलते हैं हम, ये आप देख सकते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं बोटेनिका, जिसमें हम लोग किसी भी इमेज, किसी भी मॉडल्स के आगे पीछे कुछ इस टाइप से फ्लावर्स वगैरह का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें अब आपको ध्यान ये देना है कि जब भी, भी हम कोई भी फ्लावर्स या फिर लीफ का यूज़ करते हैं तो इसमें हम लोग ये जो ओरिजिनल फ़ोटोशूट होता है वो वाली फ़ोटो, वो वाली इमेज हम लोग यूज़ नहीं करते हैं, वो वाले फ्लावर्स यूज़ नहीं करते हैं। इसमें कुछ इस टाइप के आर्टिस्टिक टाइप के आपको फ्लावर्स या फिर लीफ का यूज़ करना होता है। अगर आप यहाँ पे भी देखें तो यहाँ पे जो फ्लावर्स दिए गए हैं वो कुछ कुछ ऐसे हैं जैसे कि हमारे पेंटिंग लुक दे रहा है, जैसे कि थोड़ा स्प्लैश वाला लुक दे रहा है, तो इस टाइप के हम लोग फॉलो कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे एक रोज़ फ्लावर नॉर्मल लगा दूं कट करके तो वो वो वाला फील नहीं देगा, ठीक है। तो इसमें हम लोगों को ध्यान रखना है कि हम जो भी फ्लावर, जो भी लीफ लगाएं वो कुछ ऐसे आर्टिस्टिक वे में हों, कुछ ऐसे हों जैसे कि हम कलर पेंटिंग से बनाते हैं, तो कुछ उस टाइप के आप लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और ये वाला जो ट्रेंड है ये इसमें भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, आप पैकेजिंग design में भी देख सकते हैं। तो इस टाइप की पैकेजिंग आजकल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रही है, ठीक है। अब ये ट्रेंड क्यों यूज़ हो रहा है? इस ट्रेंड का यूज़ होने का मतलब ये है, ये ट्रेंड जो है हमेशा आपके design को, जो आपका प्रोडक्ट है उसको फ्रेश फील करवाता है। जैसे कि अगर आपने किसी फूड की पैकेजिंग बनानी है, यहाँ पे जैसे कोल्ड ड्रिंक की आप पैकेजिंग देख सकते हैं, या फिर ये जो भी है इसकी पैकेजिंग देख सकते हैं, तो यहाँ पे फ्रेश फील देता है। तो फ्रेश फील को दिखाने के लिए हम लोग ये नेचर से ही चीज़ों को उठाते हैं, जहाँ पे हम लोग फ्लावर्स, लीफ का यूज़ करते हैं। तो गाइज़ ये सेकंड ट्रेंड था जो कि मुझे लगता है कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है, जिसका नाम है बोटेनिका, ठीक है। अब जो मेरा थर्ड है वो जो ट्रेंड है वो है बच्चों के लिए, स्पेशली बच्चों के लिए है वो ट्रेंड। जब भी, भी हम किसी भी चीज़ का प्रोडक्ट design करें बच्चों से रिलेटेड, या फिर सोशल मीडिया पोस्ट design करें या पैकेजिंग design करें, तो हमारे को इस ट्रेंड को काफ़ी ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए। और इस ट्रेंड का नाम है किंडरलैंड, ठीक है। किंडरलैंड का मतलब ये होता है कि हमारे को जो भी इसमें चीज़ें यूज़ करनी है वो बच्चों से रिलेटेड ही करनी है। जैसे कि अगर आप सबसे पहले देखेंगे तो इसमें जो कलर्स हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा ब्राइट मिलेंगे। जैसे कि आप ऑरेंज, रेड, येलो, कुछ भी जो भी कलर्स देखेंगे वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट दिखेंगे। और सेकंड चीज़ जो इसमें हमारे को ध्यान रखनी है वो ये है कि हम जो भी इसमें पैटर्न यूज़ करते हैं, जो भी चीज़ हम लोग यूज़ करते हैं वो एक बच्चों को ध्यान में ही रख करके करते हैं। अगर आप ये वाला पैटर्न देखें तो ये जो पैटर्न है ये आप देखेंगे कि प्ले ग्रुप के बच्चों को कुछ इसी टाइप की चीज़ बनाना सिखाते हैं स्टार्टिंग में, जैसे कि स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, यहाँ पे हम सर्कल सिखाते हैं बच्चों को या फिर स्पाइरल शेप सिखाते हैं और यहाँ पे वेव शेप दिखाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग जो हमारे नर्सरी या फिर किंडरलैंड के जो बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनको सिखाते हैं। तो वही चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये वाला ट्रेंड चला है कि हम जब भी, भी कोई भी चीज़ बच्चों के लिए design करेंगे तो उससे रिलेटेड ही बनाएंगे, तो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा ये चीज़ कनेक्ट करेगी कि हमने ये चीज़ स्कूल में पढ़ी है अभी अभी और वो चीज़ उनको पैकेजिंग में भी या फिर उनकी टी शर्ट पे भी देखने को मिलती है। और सेकंड चीज़, जब भी, भी आप इसमें कोई भी शेप वगैरह यूज़ करें तो उसमें हम लोग क्या करते हैं कि सिंपली उसमें ऐसे उनके आईज, फेस बना देते हैं, ऐसे लेग बना देते हैं जो कि बच्चों को देखने में काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। और जो भी हम लोग टाइटल वगैरह लिखते हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ इस टाइप की शेप डाल देते हैं। तो गाइस ये एक ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा चल रहा है जो कि जब भी, भी आप बच्चों से रिलेटेड कोई भी चीज़ बनाएं, कोई भी design बनाएं तो उसमें आप इस ट्रेंड को काफ़ी ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करें। अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो जो design है वो काफ़ी अच्छा मैसेज देता है, बच्चों को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। इसमें एक सेकेंड चीज़ ये भी है कि हम लोग ऐसे कुछ स्टिकर फॉर्म में भी लिख सकते हैं, तो बच्चों को जैसे कि स्टिकरिंग काफ़ी पसंद होती है तो इसीलिए ये ट्रेंड इसमें आया है। बच्चों को कुछ ये शेप जो है वो रिलेट कर पाते हैं अपने प्ले ग्रुप से, तो ये इसी शेप का पैटर्न चल रहा है। यहाँ पे जो है कार्टून से रिलेट कर पाते हैं तो इस टाइप के शेप चलती है कि आप ट्रायंगल लगाएं तो भी नॉर्मल ट्रायंगल ना लगाएं, उसमें उसकी आंखें, उसका मुंह इस टाइप से बना सकते हैं। ठीक है गाइस, तो अब जो मेरे पास फोर्थ ट्रेंड है उसका नाम है मॉडर्न वेरिएबल फॉन्ट्स, और ये trends काफ़ी ज़्यादा चल रहा है। ये मैगजीन्स में या फिर हम कह सकते हैं कि फैशन ब्रांड में काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो रहा है। जहाँ पर भी हम लोग फैशन ब्रांड से रिलेटेड कोई भी चीज़ बना रहे हैं उसमें इस ट्रेंड को यूज़ कर रहे हैं। ये कुछ इस टाइप से होता है जिसमें हमारे को बोलते हैं मॉडर्न वेरिएबल फॉन्ट्स, इस फॉन्ट का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे कई बार तो ऐसा होता है जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक पूरा सेंटेंस उसी फॉन्ट में, एक नए फॉन्ट में लिखा होता है, या फिर किसी सेंटेंस का कोई लेटर उस मॉडर्न फॉन्ट में लिखा होता है। इसको बेसिकली हम लोग बोलते हैं मॉडर्न वेरिएबल फॉन्ट्स। ये अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको काफ़ी इस तरीके के फॉन्ट्स मिलेंगे देखने को। और अगर आप इन फॉन्ट्स का यूज़ करते हैं किसी भी फैशन design के लिए, किसी भी फूड के लिए, तो आपका वो जो design है वो देखने में काफ़ी ज़्यादा फ्रेश फील देगा और लगेगा कि हाँ ये एक नया ट्रेंड है। तो गाइज़ ये चार ट्रेंड थे जो कि मुझे लगता है कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग में आपको इनको फॉलो करना चाहिए और जो भी आप design बनाते हैं आपको इससे रिलेटेड बनाने चाहिए, ठीक है।
अब सेकंड चीज़ आती है कि जब आप ये design बनाएंगे तो इन design को बनाने के लिए आप अगर अभी किसी क्लाइंट के लिए काम कर रहे हैं तो पूरा इसी ट्रेंड पे फॉलो ना कर दें, क्योंकि क्लाइंट को पसंद नहीं आएगा। क्लाइंट को धीरे धीरे आप दिखाएं तो उसको समझ में आएगा कि हाँ कुछ नया ट्रेंड आया है और हम लोग इस ट्रेंड के अकॉर्डिंग भी अपना design करवा सकते हैं। सो गाइस, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है और आपको नेक्स्ट वीडियो में जिस भी ट्रेंड के ऊपर design देखना है कि मैं उस ट्रेंड के को फॉलो करते हुए आपको एक design बना करके दिखाऊं लाइव, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।